इस टाइम बहुत सारे Realme mobile phone users के साथ एक कॉमन प्रॉब्लम आ रही है, उनके मोबाइल फ़ोन में front camera यानी कि सेल्फी ओपन नहीं हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास Realme कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फ़ोन क्यों ना हो, तो अगर आपके Realme फ़ोन में भी मेरी तरह सेल्फी कैमरा ओपन नहीं हो रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको आपकी आंखों के सामने अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपने Realme फ़ोन में front camera को ओपन करके दिखाने वाला हूं। तो चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन क्यों ना हो, तो सेटिंग यहाँ पर बिल्कुल सेम रहने वाली। तो कौन सी तीन सेटिंग होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो ये आ गया है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो होने वाली है Realme mobile phone users के लिए। तो सबसे पहली सेटिंग करनी है आपको अपने Realme phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। दोस्तों क्या होता है कि कभी कभी हम अपने मोबाइल फोन में प्ले स्टोर से third party camera application install कर लेते हैं, क्योंकि प्ले स्टोर के कैमरा में हमें छोटे मोटे अच्छे फिल्टर दिए रहते हैं। तो इन चक्करों में प्ले स्टोर से third party camera application install करते हैं, क्योंकि प्ले स्टोर के कैमरा में हमें छोटे मोटे अच्छे फिल्टर दिए रहते हैं। तो उन चक्करों में प्ले स्टोर से third party camera application install करते हैं। तो इन थर्ड पार्टी कैमरा एप्लीकेशन के थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको अपने कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देंगे, अनइंस्टॉल कर देंगे, आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, वो आपके Realme phone का ओरिजिनल कैमरा रहेगा। तो जैसे ही आप डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट करके अनइंस्टॉल करेंगे, उसके बाद जो भी आपके Realme phone का ओरिजिनल कैमरा होगा उसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा आई बटन सर्कल टाइप का, तो आपको सर्कल पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो कैमरा का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर होगा ओपन का, फोर स्टॉप का, डिसेबल का, नीचे आएंगे manage notification, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको बॉटम में लिखा होगा रेड कलर में क्लियर कैची, तो ऊपर आएंगे साथ में लिखा होगा क्लियर डेटा, तो आपको क्लियर डेटा के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। क्लियर डेटा या डिलीट डेटा करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा। आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पर डिलीट करके बता रहा हूँ। तो जैसे ही डिलीट करेंगे फिर आपको एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको टॉप कॉर्नर पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है। इतनी सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे अगेन सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, वाईफाई का आएगा, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन शेयरिंग का, वॉलपेपर का, होम स्क्रीन का, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का। तो आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के नीचे ऐप्स का आइकन। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपको नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा।
मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसा कि आप देख रहे हैं ये आ गया स्क्रीनशॉट के नीचे सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर होगा ओपन का, फोर स्टॉप का, manage notification, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको बॉटम में लिखा होगा रेड कलर में क्लियर कैची, तो आपको क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक करना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक करेंगे तो यहाँ पर आपको टॉप करना पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप कर देना है। तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। आपको अपने रियलमी फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे अगेन सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने रियलमी फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला बनी, दूसरा बनी, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है। हो सकता है आपके फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा हो, तो reset setting, reset all setting एक ही चीज है, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। तो आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अब जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही लगा देंगे अगेन आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। ये देखिए आपकी सेटिंग रीसेट हो रही है। बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं हो रहा, आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट होगी तो आपको ऐसे बैक आ जाना है। तो जैसे ही बैक आएंगे अब हम चेक करने वाले हैं कि हमारे रियलमी फोन में front camera की प्रॉब्लम ठीक हुई या नहीं हुई। उसको चेक करने के लिए जैसे हम अपने मोबाइल फोन में कैमरा को ओपन करने जाएंगे तो कैमरा को ओपन करने जाएंगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेंगे। मुझे मांग रहा है डिवाइस की परमिशन, तो मैं वाइल यूजिंग द परमिशन को कर दूंगा। जैसे क्या होता है मेरा कैमरा यहाँ पर मेरे सामने ओपन हो गया, ये मैंने यहाँ पिक भी लेके दिखाई। तो पिक लेने के बाद मैं आपके सामने सेल्फी कैमरा को ओपन करूंगा। ये देखिए मैंने हाथ रखा, ये मैंने यहाँ पर सेल्फी की भी पिक लेके दिखाई। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा यहाँ पर जैसे ही मैंने इस सेटिंग्स को करने के बाद कैमरा को ओपन किया तो यहाँ पर मुझे एक ही परमिशन मांगी। हो सकता है आपको तीन चार परमिशन मांगे, आपको वाइल यूजिंग द परमिशन को अलाउ अलाउ कर देना है। तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपका कैमरा आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ ओपन होकर आने वाला है। तो दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.